हेलो फ्रेंड्स, हमारी जो KVS PGT series चल रही है उसमें आज हम जो इलेवेंथ NCERT है उसका बाकी का सेक्शन कंप्लीट जो है उसको हम आज के लेक्चर में कंप्लीट करने वाले हैं। लेक्चर लेंदी होने वाला है। चलिए friends, without wasting any time let's discuss the answers. फटाफट से आंसर पढ़ते जाते हैं क्वेश्चंस के। देखिए, सबसे पहले जो बात कर ली एडवेंचर स्टोरी की, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी जयंत नार्लिकर की ये रही है, एक हिस्टोरिकल आप कह सकते हैं इसको। और बात करें प्रोटोगोनिस्ट की इस स्टोरी में तो कौन रहा है? प्रोफेसर गायतोंडे। अगर आपको ध्यान हो तो प्रोफेसर गायतोंडे जो हैं यहाँ जो आपके प्रोटोगोनिस्ट हैं वो रहे हैं। लेकिन गायतोंडे को गंगाधर पंत या गंगाधर कांत, कौन सा नाम ठीक है फ्रेंड्स? बी वाला ऑप्शन आपका ठीक है, गंगाधर पंत। कहाँ जा रहे थे professor Gaitonde? From Pune to Bombay, Pune to Delhi, Bombay to Pune and nowhere. He was going from Pune to Bombay. Pune से जा रहे थे और बॉम्बे जा रहे थे। नेम ऑफ द ट्रेन, उस ट्रेन का क्या नाम है जिसमें प्रोफेसर गायतोंडे ट्रेवल कर रहे थे? देखिए, डेक्कन क्वीन, राजधानी, जीजा माता एंड शताब्दी। तो जीजा माता ट्रेन थी जिसमें वो ट्रेवल कर रहे थे। Whom did Professor Gaitonde met during his train journey? किससे वो ट्रेन जर्नी के दौरान मिलते हैं? एक खान साहिब, आपको ध्यान हो, खान साहिब, पठान, गुप्ता, प्रोफेसर जॉर्ज, तो खान साहिब से वो मिलते हैं। Where did Professor Gaitonde and Khan Sahib got off? कहाँ उतर जाते हैं दोनों ही? तो ऑब्वियसली वो उतरते हैं विक्टोरिया टर्मिनस स्टेशन पर। क्लियर? और आगे बढ़ते हैं। Did the professor see British officers, Parsis, Anglo-Indian staff all around the Victoria Terminus station? क्या प्रोफेसर को ये चीज़ें दिखती हैं? British officer, Parsis, Anglo Indian staff मिलता है? यस, ऑब्वियसली उनको वहाँ दिखता है। What did the professor notice at the Hornby Road? Hornby Road पर प्रोफेसर ने क्या नोटिस किया? बहुत सारी शॉप्स जो थी उन्होंने नोटिस की, तो ए वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। बढ़ जाते हैं। Whom did Professor Gaitonde inquire about and entering the Forbes building? किस चीज़ को उन्होंने इंक्वायर किया जब वो फॉर्ब्स बिल्डिंग में एंटर कर रहे थे? तो मिस्टर विनय गायतोंडे थे जिनको उन्होंने आ, क्या किया था, इंक्वायर किया था। तो मिस्टर विनय गायतोंडे, डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। Why did the professor go to town hall? क्यों जाते हैं प्रोफेसर टाउन हॉल? ध्यान हो आपको, जो हिस्ट्री बुक थी उसके कुछ फैक्ट्स जो थे, हिस्ट्री बुक से कुछ फैक्ट्स को चेक करने के लिए वो जाते हैं। तो ये वाला ऑप्शन आपका ठीक होता है। And what did professor start investigating at town hall? Town hall में क्या इन्वेस्टिगेट करना वो शुरू कर देते हैं। अशोक के टाइम का पीरियड उससे लेकर जो पानीपत का थर्ड बैटल हुआ था वहाँ तक का पीरियड वो क्या करते हैं, वो इन्वेस्टिगेट करते हैं टाउन हॉल में। What did the professor find in the fifth volume of, uh, क्या है फ्रेंड्स, भूषण अबांची बाखर। उसमें क्या देखते हैं प्रोफेसर को फिफ्थ वॉल्यूम में क्या मिलता है? देखिए, Maratha had won the battle of Panipat, ये बात उन्हें उस बुक में दिखाई पड़ती है। What happened after the battle of Panipat in India? Panipat के जो पानीपत का बैटल था उसके बाद भारत में क्या हुआ था? India moved to the path of democracy, उसके बाद इंडिया डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ गया। और पानीपत के तीन युद्ध हुए, 1526 में पहला हुआ था, बाकी दोनों कब हुए ज़रा कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा अगर आपको याद हो तो। Why did professor start liking the new India that he was reading about? क्यों प्रोफेसर ने उस इंडिया, भारत ने भारत को, नए भारत को पसंद करना शुरू कर दिया? This country knew how to stand on its feet. It was different from one, uh, in this form as he liked the ruler. No, first one option ठीक हुआ। This country knew, country को पता था how to stand on its feet. What book did professor slip into his pocket before leaving the library? कौन सी जो बुक थी वो स्लिप हो गई उनकी पॉकेट से लाइब्रेरी को छोड़ते वक्त? तो बाखर जो थी वो बुक थी वो स्लिप हो गई थी। And towards which place did the professor decide to take a walk after having his dinner? कहाँ वो डिसाइड करते हैं जाने के लिए? वो आज़ाद मैदान है, वो जाना वहाँ चाहते हैं, वो डिसाइड करते हैं आज़ाद मैदान जाने के लिए। What did the professor notice at the lecture going on in the pandal? Pandal में जो लेक्चर हो रहा था उस लेक्चर में क्या प्रोफेसर ने नोटिस किया? देखते हैं वो प्रेसिडेंशियल चेयर जो थी वो खाली थी, वो नोटिस करते हैं उस खाली चेयर को। What did the professor do when he notice the empty chair? उन्होंने जब देखा कि वहाँ नोटिस वो जो चेयर थी वो खाली थी तो क्या किया, खुद जाके वहाँ बैठ गए। ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। और बढ़ते आगे, how did the crowd react when he sat on the empty presidential chair? Crowd ने किस तरह से रिएक्ट किया जब उन्होंने एम्प्टी चेयर को देखा? Threw several objects at him and pushed him away, asked him to leave politely, held his speech and did nothing but ignored. तो ये वाला ऑप्शन आपको ध्यान हो तो ठीक है। What happened after the empty chair incident? इस एम्प्टी चेयर इंसिडेंट के बाद क्या होता है? वो हॉस्पिटल चले जाते हैं, he was in the hospital, फिर तो हॉस्पिटल ही जाएगा इंसान। And whom did the professor meet at the hospital? किससे प्रोफेसर हॉस्पिटल में मिलते हैं? राजेंद्र से वो मिलते हैं। Clear friends? एंड Why did Professor Rajendra say that the incident narrated by Gaitonde were not real? Professor क्यों कहते हैं राजेंद्र कि जो गायतोंडे ने इंसिडेंट बताई वो रियल नहीं थी? Uh, क्योंकि as he was in coma for two days, he was not well, his mental state was not. तो ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ क्योंकि वो दो दिन से कोमा में थे। And <coughs> Which theory, as explained by Rajendra, states that the small change in the situation can result in a shift in behavior? कौन सी थ्योरी थी? और थ्योरी थी कैटास्ट्रॉफी थ्योरी जो है वो राजेंद्र स्टेट करते हैं, राजेंद्र बताते हैं कैटास्ट्रॉफी थ्योरी को। According to which of the two theories the incident which with Professor Gaitonde happen, कि कौन सी थ्योरी से जो गायतोंडे के साथ इंसिडेंट घटित होती है? कैटास्ट्रॉफिक थ्योरी थी and lack of determination in quantum theory, तो सी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। What happened to Madras in reality, oh sorry Marathas in reality, Maratha के पास सात वास्तव में क्या हुआ था? दे लॉस्ट द बैटल, तो बैटल को हार गए थे, ये हुआ था। और क्या हुआ था friends? What happened in the case of electrons in lack of determin, determinism in quantum theory? Electrons doesn't move, electrons merge with, uh, their atom, other atom, one cannot predict which path the electron take at the point of time. तो यही हुआ, पता नहीं लगता किस टाइम क्या होना है, किस टाइम जो, किस टाइम वो उनका पाथ जो है वो मर्ज होना है। What happens once the observer knows about the correct placing of the electrons in every world? क्या है थियोरी देखिए। Alternative worlds can exist at the same time. Yes, right, ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। In reality was the professor in two different worlds at the present time. Yes, in reality वास्तव में was the professor in two different worlds at the present time. Yes, दो डिफरेंट वर्ल्ड्स में था उस समय। And what did you notice about both the worlds? आप क्या नोटिस करते हैं दोनों वर्ल्ड्स को? Different histories and different sets of events. D वाला ऑप्शन आपका ठीक होता है। How many days did the professor live in the alternative world? उस अल्टरनेटिव वर्ल्ड में कितने दिन प्रोफेसर रहता है? ऑब्वियसली दो दिन प्रोफेसर रहता है। और where did the train stop beyond the tunnel? Train कहाँ रुकती है? स्मॉल टाउन। और कौन सा टाउन था? सरहद, आमेर, डली माउंटेन। तो सरहद जो टाउन था वहाँ वो रुकती है। आगे बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स, नेक्स्ट नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है आपका silk road. What is kora? Kora क्या है?
Yogasan, meditation, small town and meditation perform by Buddhist believers. तो जो बुद्धिस्ट बिलीवर है वो जो मेडिटेशन परफॉर्म करते हैं उसको नाम दिया जाता है kora. What was the protagonist heading towards in the beginning of the chapter? कहाँ जा रहा है प्रोटोगोनिस्ट? वो माउंट कैलाश, कैलाश पर्वत की तरफ वो जा रहा है, ध्यान होगा आपको तो। And what was the sky looking like due to the sun rays spreading on the mountain tops? जो सन है वो स्काई है वो कैसा दिख रहा है? Yellow, rose, beautiful and friends, तो ऑब्वियसली रोज की तरह वो दिखाई दे रहा है। What did Lamo give to the protagonist as a farewell gift? जो लामो है वो प्रोटोगोनिस्ट को एक फेयरवेल गिफ्ट के रूप में क्या देता है? एक शीप स्किन्ड कोट, यस, ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है। एंड हु आर ड्रोकबास? ड्रोकबास कौन है? ड्रोकबास क्या है? ड्रोकबास है hill tribes, sheep, local people. जो हिल ट्राइब है उसको ड्रोकबास कहा जाता है। Why did the driver take a short cut to Changtang? Changtang में जो ड्राइवर है वो शॉर्ट कट क्यों लेता है, क्यों उसने लिया? He wanted to avoid traffic, he knew the shortest route towards Mount Kailash. Obviously जो सबसे छोटा रूट वो माउंट कैलाश की तरफ जानता था, इसलिए उसने वहाँ से शॉर्टकट लेना उचित समझा। What is the meaning of Kyang? Kyang का क्या मीनिंग है? क्यांग कहते हैं जो डस्ट का ढेर होता है, बड़ा ढेर, उसको, यानी सी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो गया। Where did the protagonist encounter the great herd of wild glass, wild ass? कहाँ देखता है जो प्रोटोगोनिस्ट है वो great herd of wild ass जो है वो कहाँ देखता है? जहाँ जो प्लेन्स थे वो बहुत स्टोनी हो गए थे, वहाँ उसको जो वाइल्ड आस है वो दिखाई देते हैं। डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। What did the protagonist notice in front of Nomad tent? Nomad tents के सामने प्रोटोगोनिस्ट ने क्या नोटिस किया? तो ब्लैक टिबेटन टाइबेटन जो डॉग है वो वहाँ उसने नोटिस किए हैं। और what did the big Tibetan dog do after they saw the approaching car? जब उन्होंने कार को देखा तो क्या कर दिया उन्होंने? They ran began it and bullet fired from a gun, they ignored, barked, they never saw. Obviously जब देखा वो उसके पीछे आए, जैसे कि बुलेट जो है वो गन से निकल आती है। However the Tibetan mastiffs famous in China's royal court. जो मास्टिफ्स हैं वो किस तरह से चाइना रॉयल कोर्ट में किस तरह वो फेमस है। As hunting dogs, big animals, wild animals, तो हंटिंग डॉग्स के रूप में फेमस हैं। When did the protagonist feel pressure on his ears? उसको प्रेशर क्यों महसूस हुआ?
जब वो आईसी रिवर में घुस जाते हैं तो उसको अपने कानों पे प्रेशर जो है वो महसूस होता है। देखिए कहाँ है icy river, Mount Kailash, feeling sick, valley along icy river, ये सी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है। Why did the driver stop at the car at a sharp turn? Why car ने शार्प टर्न को, शार्प टर्न पर कार को क्यों रोक लिया? एक ट्रक था सामने से friends, long track of snow was in front of them. Long track of snow, एक जो ट्रैक था स्नो का वो सामने था, इसलिए उसने कार वहाँ रोक ली। And what were the protagonist Daniel and Tasten doing when they saw the snow? Satan और डैनियल क्या कर रहे थे जब उन्होंने, जब उन्होंने बर्फ़ को देखी? तो trying to enjoy the snow, sat at the rock of take to rock to take rest, trying to move smoothly over snowy surface, they were trying to find a guest. तो सी वाला ऑप्शन हुआ बड़ी आसान, जैसे उस, इस, उस स्नोई सरफेस पर वो स्मूथली जो है मूव कर रहे थे। At what sea level three of them were saw the snow on the road? कितनी ऊंचाई पर थे? लगभग वो बावन सौ फीट की ऊंचाई पर, बावन सौ मीटर की ऊंचाई पर थे। तो ए वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। And when did the protagonist heart state starts to feel pulsated again? कब उसे दोबारा पल्सेटेड महसूस हुआ? When he reached his guest house, climbing the mountain, still in the car, fainted. जब वो माउंटेन पर चढ़ रहा था तब उसको जो अपनी पल्स है वो बढ़ती महसूस हुई। Where did they stop to have lunch at two o'clock? वो कहाँ रुके लंच करने के लिए? दो बजे कहाँ रुके? तो obviously as a long canvas tent behind the dry salt lake fancy restaurant outside. तो एक कैनवास टेंट में जो ड्राई साल्ट लेक के पास था वहाँ वो रुक जाते हैं। What did an old route from Lhasa to Kashmir? What was, क्या था ओल्ड रूट ल्हासा से कश्मीर जो था, east west highway, hot town west south, east west highway था फ्रेंड्स, वो ध्यान हो आपको कहानी में। And why was Hor an ugly and miserable place? जो होर है वो अगली और मिजरेबल प्लेस जो है वो क्यों है? It had no modern market, no vegetation, any proper medical facilities, place to life. तो यहाँ कोई वेजिटेशन नहीं है, इसलिए इसको अगली प्लेस जो है वो बताया है। And what are the names of four rivers that lake Mansarovar consist of? कौन सी वो फोर रिवर्स हैं जो लेक मानसरोवर कंसिस्ट करती है? तो Ganga, Yamuna and Sutlej, Yamuna, Ganga and Indus, and Indus, Ganga, Sutlej and Brahmaputra, और इंडस, गंगा एंड यमुना। तो इंडस, गंगा, सतलज एंड ब्रह्मपुत्रा, सी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। At what place did protagonist wait for Tasten while he was going to fix the punctured tyres. कहाँ वो वेट करता है जब उनकी कार पंचर हो जाती है? तो हॉर्स का जो कैफ़े है वहाँ वो वेट करता है। What happened when they reached Darchen at night to stay in the guest house? क्या हुआ वहाँ पर? वो प्रॉपरली जो प्रोटोगोनिस्ट है वो प्रॉपरली सांस भी नहीं ले पा रहा था, तो डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है। Where did Tarston take the protagonist to seek medical help? कहाँ ले जाता है? डार्चन, तिब्बतन, लहासा एंड रावू। कहाँ ले जाता है फ्रेंड्स? वो जो डार्सन मेडिकल कॉलेज था वहाँ उसको लेकर चला जाता है। What did the Tibetan dog doctor give him? Give him doctor क्या उसको देता है? A five day course medicine in a brown envelope, Ayurvedic, homeopathic, allopathy. तो ओबियसली ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। And where did the man play a game of pool in Darchen every afternoon? कहाँ आदमी एक गेम जो था खेलता है? तो <clears throat> near general store in open, तो ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। And why was the protagonist facing communication problem in Darchen? क्यों वो फेस कर रहा था प्रॉब्लम? क्योंकि उसे वहाँ कोई अंग्रेजी नहीं जानता था, इसलिए उसे प्रॉब्लम जो है वो फील हुई। सी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। Where did the protagonist meet Norbu? Norbu से वो कहाँ मिलता है? कैफ़े, कोरा, नोमैड्स टेंट, गेस्ट हाउस। तो कैफ़े में वो नॉर्बू से मिलता है। Where did Norbu work? Norbu कहाँ काम करता था? In Britain, Beijing, at the Chinese Academy of Social Sciences, as in India, at IIT Delhi and in USA. तो वो काम करता था फ्रेंड्स बीजिंग। बी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। Why did Norbu want to do Kora? Norbu, Norbu जो है वो, why did Norbu want to do Kora? वो कोरा क्यों करना चाहता था? Because he wanted to become a monk, because he wanted peace, as he was practicing meditation from so long, because he was writing an academic paper on Kailash uh, Kora. तो डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। And did the two of town, did the two of them, the protagonist and Norbu, go to the Kora together? तो यस, नो, नो, क्लियर। और फादर टू सन प्यारी सी पोएम, इसका जो पोएट है सबसे पहले वो आपको बताना है। तो एलिजाबेथ जेनिंग्स जो है, जेनिंग्स की प्यारी सी पोएम है फादर टू सन। अब बता दीजिए ज़रा किसके बारे में है फादर टू सन।
Unsettling relationship between father and son, father's old age, son comparing him to father, father taking to son about his childhood. ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। अनसेटलिंग रिलेशनशिप यहाँ ऑथर जो है वो दिखाती है। How old is the son when his father rants about his agony to his son? बेटे की क्या एज है? Teenager, grown up, child just became adult. तो ग्रोन अप है बेटा उनका। Father tells him that although they have lived in the same house for years, he envies him, adore him, doesn't understand him, finds him cunning. Doesn't understand him. एक ही घर में रहने के बावजूद भी बाप बेटे एक दूसरे को नहीं समझते। What happened when he tried to build a relationship with him in his childhood? क्या होता है जब उन्होंने एक रिलेशनशिप बिल्ड करने की कोशिश की? तो he was not successful, his efforts were in vain. तो बी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है। Does father know about his son's liking and disliking? क्या फादर को पता है? नहीं जानते फादर अपने बेटे की लाइक्स और सन डिसलाइक्स को। बी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। Why does the father use I in the line I the seed I spent or sown it uh, where, where he was talking about communication gap? कहाँ वो बात करते हैं उस कम्युनिकेशन गैप की? To acknowledge his role in the communication gap, to acknowledge himself, to let his son know his importance, to make him understand about him. तो acknowledge his role in the communication gap. And despite all his efforts to fix the communication gap, was the son able to understand his understand him? क्या बेटा उनको समझ पाता है? नहीं समझ पाता, यही तो प्रॉब्लम है। तो बी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। What is the meaning of the child is the built to, to my design, yet what he loves I cannot share. क्या मतलब है इस बात का कि his son looks like him and they share everything with each other. Uh, his son looks like him yet they don't have anything to share. Yes, ये obviously uh, ये बी वाला ऑप्शन ठीक होना चाहिए। His son doesn't look at him, neither does his son like uh, him nor he understand him. तो बी वाले ऑप्शन पे आप जाइए, बिल्कुल एक्यूरेट है, करेक्ट है। एंड प्रोडिगल का क्या मीनिंग है, जो प्रोडिगल यहाँ यूज हुआ है, प्रोडिगल देखिए understanding son and someone who is smart and spending money freely. Obviously आपको आंसर आपका मिल गया, someone who doesn't spend money freely. तो प्रोडिगल होता है someone money who someone who spends money freely, prodigal. Clear. Is there a silence between the father and son? क्या कोई साइलेंस आपको दिखती है? ऑब्वियसली दिखती है बाप बेटे के बीच में।
Since his son was prodigal, why does he want him to come back home? क्यों चाहता है वो कि वापस आ जाए? To make amends with him, to teach him a lesson, to give him money, none of them. Obviously to make amend with him, उसको ताकि सुधारा जा सके। Does the father want his son to move around in his own world? Yes, absolutely not at all. तो not at all. Clear? बाप नहीं चाहता। Why was the father ready to forgive him? क्यों फादर रेडी हो जाता उसको माफ़ करने के लिए? Uh, to let go of all the sorrows he had inside, to become a better person, to teach his son a lesson, to help his son. Obviously, to let go of all the sorrows he had inside. And when the son spoke for the first time, does he also feel sad about the distance between them? Yes, he did. And, uh, what does the son share about him understanding himself? क्या सन जो है, जो बेटा है, वो क्या शेयर करता है? He is at a point where he doesn't understand himself. Obviously ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। And from where does the son son's anger arise? बेटे का जो गुस्सा है वो कहाँ से निकलता है? Out of his nature, sadness, father's attitude, childhood memories. Out of his sadness. अब जाइए बी ऑप्शन पर और बढ़ जाते हैं। What happens when they both put out an empty hand for the others to seek? क्या होता है जब वो एम्प्टी हैंड्स जो हैं for the others to seek, जब बढ़ाते हैं दूसरों के लिए। Efforts are always in vain. Obviously सारे जो प्रयास हैं वो बेकार हो जाते हैं। फाइंड द सिमली यूज्ड, क्या सिमली यहाँ यूज हुई है? देखिए ज़रा कहीं लाइक और एज देख लीजिए, सो लाइक एज देख लीजिएगा, आपको सिमली जो है दिख जाएगी। लाइक यहाँ सी वाले ऑप्शन में आपको दिखा, तो we speak like strangers, simile आपको मिल गई। अब ज़रा एलिट्रेशन देख लीजिए, एस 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 आपको पहली लाइन में दिख रहा है, साइलेंस सराउंड्स अस, तो ये दिख गया आपको एलिट्रेशन। आगे बढ़ते हैं, बड़ी प्यारी सी कहानी है गोरगोलियन जो एक फैमिली ट्राइब है उसकी है। क्लियर, दो बच्चों की, जहां एक वाइट हॉर्स के बारे में बताया गया है। तो बढ़ते हैं और पूरी जो वो जो कहानी है वो एक फैमिली की, एक ट्राइब की जो ईमानदारी है, जो ईमानदारी के लिए फेमस है गोरगोलियन फैमिली, गोरगोलियन ट्राइब, उसकी यहाँ बात होती है।
Who is the author? बात ऑथर की करें कौन है, तो विलियम सैरोयान जो है इसके ऑथर हैं। What were the hallmarks of the Garoghlanian tribe? Garoghlanian tribe के क्या हॉलमार्क्स थे? Trust, honesty, both. Obviously both पे आप जाइए, ट्रस्ट एंड ऑनेस्टी। और ये कहानी जो है, जो स्टोरी ऑफ टू, कौन से दो बच्चे हैं जिनकी कहानी है? आर्मेनियम, आरसेबियम, आरसेबियम, आसरियन, अफ्रीकन। तो आर्मेनियन जो बच्चे हैं उनकी कहानी है। Murad enjoyed being more than anybody else. तो जो मुराद है बच्चा वो फ-, क्या है? Enjoyed being alive more than anybody else. वो अलाइव यानी बिल्कुल जिंदा दिल बच्चा है, वो एंजॉय करना चाहता है लाइफ को। What according to Aram was first longing? Aram के अकॉर्डिंग उसकी जो पहली इच्छा है वो क्या है? घुड़सवारी करने की उसकी इच्छा है। Clear? And why couldn't Aram believe when he saw Murad with the house horse? क्यों विश्वास नहीं कर पाता एरम जब वो मुराद को घोड़े के साथ देखता है? Because Murad was crazy, because they were poor to afford a horse, and because he was sleepy, he was dreaming. Obviously वो बड़े गरीब थे, uh, they couldn't afford a horse, इसलिए उसको यकीन नहीं होता कि ये घोड़ा जो है वो उसके पास हो सकता है। Where did Aram live? Aram कहाँ रहता है? At the edge of town on Walnut Avenue. Walnut Avenue के किनारे वो रहता है। How does Aram describe the horse? Aram जो है वो घोड़े को कैसे डिस्क्राइब करता है? Magnificent, lovely, beautiful white horse. Obviously दोनों ऑप्शन पे जाइए, सी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। No member of the Garoghlanian family could be poor, rich, a thief, crazy. अब बात ऑनेस्टी और ट्रस्ट की है तो उस गोर्गोलियन फैमिली का कोई भी मेंबर चोर नहीं हो सकता। इस सी ऑप्शन पे आप जाइए। And Murad was considered the natural descendant of his father, uncle, grandfather and grand, great grandfather. Obviously अगर बात करें यहाँ, यस फ्रेंड्स, बात करते हैं Murad was considered the natural descendant of his. Murad वो माना जाता था किसका नेचुरल डिसेंडेंट, अपने अंकल का नेचुरल डिसेंडेंट मुराद माना जाता था। आपको, अ, जो अंकल खुसरोव है अगर उसको डिस्क्राइब करना पड़े तो आप क्या कहेंगे? Hot tempered, irritable, impatient. Obviously तीनों क्वालिटी जो है अंकल खुसरोव की बताई है। What did Uncle Khosrow do to stop anyone from talking? Talking से रोकने के लिए वो क्या करते थे Uncle Khosrow? By shouting at them. C वाले ऑप्शन पे आप जाइए। What was Uncle Khosrow customary line? क्या कस्टमरी लाइन थी अंकल खुसरोव की? Ignore it, forgot it, it is harmless, it is no harm, pay no attention to it. तो ऑब्वियसली ये उनकी लाइन थी, there it is no harm, pay no attention to it. When Aram rode the horse alone, it ran down the road to the vineyard, irrigation ditch, field and countryside. तो कहाँ चला जाता है ये? वाइनयार्ड की तरफ चला जाता है। And Murad had been hiding the horse, Murad जो हॉर्स को हाइड कर रहा था, in a stable, in a barn of a vineyard, in a secret place of his house. वो in a barn of a vineyard में उसने हॉर्स को जो है वो हाइड किया। Yes, what was the behaviour of the horse initially? Horse का जो बिहेवियर था वो कैसा था? It wanted to be trained, reset and it wanted to run wild, all of the above. तो it wanted to rest, run wild, it wanted to run wild, वो भागना चाहता था। What sort of an understanding did Murad mention with the horse? किस तरह की एक अंडरस्टैंडिंग मुराद को हॉर्स के साथ दिखाई देती है? सिंपल एंड ऑनेस्ट अंडरस्टैंडिंग वास्तव में वो थी। John Byro learn to speak Armenian out of, क्यों सीखी जॉन बायरो ने आर्मेनियन? अकेलेपन के कारण। तो लोनलीनेस आपका आंसर हो गया। And who was the true knower of the horse? जो हॉर्स था उसका ट्रू नोयर जो है वो कौन था? John Byro. And for how long did Murad have the horse before Aram got to know about it? कितने टाइम मुराद को वो हॉर्स जो है उसके पास रहा? लगभग वन मंथ जो है वो रहा। And at what time did Aram and Murad ride the horse? किस समय उन्होंने हॉर्स को चलाया? तो अगर बात टाइम की बात करें तो अर्ली मॉर्निंग वो घुड़सवारी किया करते थे। I have a way with farmers who says to whom? ये कहता है फ्रेंड्स, मुराद कहता है एरम से, I have a way with farmers. कौन? मुराद टू एरम, यानी डी वाला ऑप्शन आपका ये ठीक हो जाता है। ओके, और आगे बढ़ जाते हैं। John Byro said a suspicious man would believe his eyes instead of his heart. एक सस्पिशियस जो आदमी है वो विश्वास करेगा अपनी आंखों पर अपने दिल के मुकाबले। What does it tell about him? He believed in the honesty of Garoghlanian family. Obviously उन्हें विश्वास था ऑनेस्टी की गर्गोलियन फैमिली में, इसलिए वो इस बात को कहते हैं। Why did the horses owner refuse to believe that the boys had stolen his horse? क्योंकि उनकी फैमिली ऑनेस्टी के लिए जानी जाती थी। ऑब्वियसली बी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है। And when did the boys return the horse? लड़कों ने जो हॉर्स है वो कब लौटा दिया?
After Aram learned, after an year, after 6 months, after they ran into John Byro. तो after they ran into John Byro. And why did the boys return the horse, white horse to his owner? क्यों उन्होंने उसको लौटा दिया? Because they were conscience stricken, because they were afraid, they found it difficult to hide the horse, because they were accused of theft. No, उनकी अंतरात्मा ने कहा, इसलिए उन्होंने उस हॉर्स को लौटा दिया। After the horse was stolen and returned, it became, जब हॉर्स को स्टॉलन और रिटर्न के बाद ये कैसा हो गया था? Rougher, sick and ill, stronger and better tempered. तो स्ट्रॉन्गर ही हो गया था। सी वाले ऑप्शन पे आप जाइए। Quiet man quiet, your horse has been returned. Who said this? कौन इस बात को कहता है? अंकल खुसरो इस बात को कहते हैं कि चुप हो जाओ, आपका घोड़ा जो है वो मिल गया है, वापस लौटा दिया गया है। Who is the narrator of the story? अगर कहानी में नरेटर की बात करें तो कौन है नरेटर? है फ्रेंड्स इसका Aram. Clear? And what is the theme, what idea, what theme does, क्या ये थीम जो है वो एंटेल करती है? ऑनेस्टी, ऑनर, ट्रस्ट। ऑब्वियसली देखिए ऑनर भी है, ट्रस्ट भी है और ऑनेस्टी तो है ही, तो ऑल ऑफ द अबव पर आप जाइए। और नेक्स्ट स्टोरी है वर्ल्ड वार के दौरान की और टाइटल है स्टोरी का the address. How did Mrs Darling treat the author when the author visited her? Mrs Darling कैसे ट्रीट करती है ऑथर से जब ऑथर उनसे मिलता है? क्लियर? तो कैसे मिलती है, तो कैसे करती है वो एक्चुअल में कोल्ड एंड इनहॉस्पिटेबल रहती है। Her face gave absolutely no sign of recognition. Who is she, who is her, वो कौन थी? आ, तो मिसेस डार्लिंग थी। क्लियर? और in what attire did the author find Mrs Darling? कहाँ उसको मिसेस डार्लिंग मिलती है? Author's mother green knitted cardigan. Yes, कौन से कपड़े पहने हुए थे उसने? यस, उसका ऑथर की जो माँ थी उसका एक कार्डिगन बुना हुआ था, वो पहना था और उसी से वो उसको एक्चुअल में पहचान पाई थी। I thought that no one had come back. Why does Mrs Darling say this? Mrs Darling क्यों कहती है इस बात को? क्योंकि she thought everyone in the protagonist family were dead, इसलिए वो इस बात को कहती है। उन्हें लगता है कि शायद उस फैमिली से हर व्यक्ति अब मर गया है। What was the address that the author's mother asked her to remember? कौन सी एड्रेस को ऑथर जो थी उसकी माँ ने उसको कहा था कि बेटी ये एड्रेस जो है तुम याद रखना। नंबर 40 six Marconi Street, ये एड्रेस था। Mrs Darling's was of Mrs S. Mrs Darling कौन थी? मिसेस एस की। एन ओल्ड एक्वेंटेंस, एक पुरानी परिचित जो है वो थी। और Mrs Darling took the possessions of the things on the pretence of, Mrs Darling ने जो पोजेशंस लिया उन वस्तुओं का, on the pretence of using them, selling them, keeping them safe. तो सी वाले ऑप्शन पे आप जाइए, डी पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। और अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Was the author convinced with her mother's idea of letting Mrs Darling take away their things? Yes, partially, थोड़ा थोड़ा सा। ओके, ऑथर कन्विंस थी her mother's idea letting Mrs Darling take away their things. How does the author describe Mrs. Darling when she saw her the first time during the war? A woman with a broad back. Yes, a woman with a round back, straight, तो broad की बात होती है. Woman with a broad back. And why did the author wait for such a long time before visiting the address? Author क्यों wait करते हैं लंबे समय एड्रेस में मिलने से पहले? Yes, because she was not interested, because she was afraid to confront her mother's belongings. Obviously, ये दोनों बातें ठीक हैं। And why had the author come to visit Mrs Darling? Author Mrs Darling से मिलने क्यों आई? Because Mrs Darling had belongings of author's mothers. Obviously author की जो माँ थी उसका जो सामान था वो मिसेस डार्लिंग के यहाँ था, इसलिए वो वहाँ आती है। Who opened the door? Door किसने खोला था? डोर खोला था मिसेस डार्लिंग की बेटी ने। Unlike Mrs Darling, her daughter was towards the author. उसकी तरह से जो उसकी बेटी थी मिसेस डार्लिंग की, वो कैसी थी? Rude, mature and hospitable and mean. तो वो बेटी जो थी उसकी वो कैसी थी? हॉस्पिटेबल थी। What was the protagonist reaction when she entered the living room? जब वो लिविंग रूम में जाती है तो उसकी क्या रिएक्शन थी? वो हॉरिफाइड वहाँ हो गई थी। And I was in the room I knew and I did not know what does author mean by this. Author का क्या मतलब था? I was in a room I knew and did not know, जिसको मैं जानती थी और जिसको मैं अब नहीं जानती। She was saw familiar things but in unfamiliar surroundings. Obviously familiar चीज़ें थी क्योंकि उसकी माँ की चीज़ें थी और एक अनफैमिलियर सराउंडिंग्स में थी, तो इसलिए वो इस बात को कहती है।
How does the author describe the living room? Author ने लिविंग रूम को किस तरह से डिस्क्राइब किया है? Muggy smell, strange atmosphere and sophisticated. तो मगली एंड स्ट्रेंज एटमॉस्फेयर दोनों पे आप जाइए तो यानी डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो गया। In what condition did the author find the living room? किस कंडीशन में उनको जो लिविंग रूम दिखता है? Haphazard, well arranged, empty and old fashioned. Obviously it was haphazardous. The author remembered that the woolen tablecloth had, क्या याद आया उसको कि जो वुलन टेबल क्लोथ था उस पर एक मार्क था, ink mark, defect and burn mark. It had an burn mark. एक बर्न मार्क यहाँ उसको दिखा, वो उसको याद आ जाता है। According to the author when did do we notice the things in house? According to the author, author के according when do we notice the things in house, हम घर में कब चीज़ों को नोटिस करते हैं? तो when they were out of sight, when they are used, when they are sown and all of the above. तो when they are out of our sight, जब वो हमारी नज़रों से में नहीं होती तब हम चीज़ों को नोटिस करते हैं। What was the silver that the author was once asked to clean by her mother? वो सिल्वर क्या थी? सिल्वर से मतलब था यहाँ सिल्वर की जो कटलरी से, कटलरी की यहाँ बात हो रही है। Why did the author leave Mrs Darling in a hurry? Author Mrs Darling को जल्दी में क्यों छोड़ आती है? Because she was getting late, because she no longer wanted to stay. Yes, obviously दोनों ऑप्शन आपके ठीक हुए, तो आप बोथ ए एंड बी पे जाइए। नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Why did the objects lose their value for the author? जो ऑब्जेक्ट्स थे उनकी वैल्यू अब ऑथर के लिए नहीं थी, क्योंकि ऑब्वियसली वो उनको डिफरेंट सराउंडिंग में देखती है, इसलिए उनके लिए कोई वैल्यू नहीं थी। At the end what does the author decide? अंत में क्या डिसाइड कर लेती है? टू फॉरगेट द एड्रेस, उस एड्रेस को भूलने के लिए, to visit, to remember. Obviously वो डिसाइड करती है कि अब इस एड्रेस को भूल जाना ही बेहतर है। प्रोटोगनिस्ट कौन है इस लेसन की? तो मिसेस डार्लिंग और मिसेस एस एस डॉटर। तो एस एस डॉटर जो है वो यहाँ प्रोटोगनिस्ट है। Author had come to visit Mrs Darling the war. तो the author had come to visit Mrs Darling after the war. War के बाद की ये कहानी है, वॉर के पहले की या वॉर के समय की नहीं है।
What was the very first out of her mother's possession that the protagonist recognise? सबसे पहले प्रोटोगनिस्ट कौन सी चीज़ को पहचान जाती है? ऑब्वियसली जो उनकी माँ का बुना हुआ कार्डिगन था उसको वो पहचान जाती है। In total how many times the author visit the given address? कितनी बार वो उस एड्रेस पर गई है? ऑब्वियसली इट वॉज ट्वाइस, दो बार गई। ऑथर की बात करें एड्रेस के तो ऑथर है यहाँ Margot Minco, Marga Minco. Clear? After reading the address how would you describe Mrs Darling? Mrs Darling को आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे? मटेरियलिस्टिक, सेल्फिश, अपॉर्चुनिस्ट, ऑब्वियसली सारी चीज़ें थी मिसेस डार्लिंग के लिए। एंड व्हाट मैसेज, किस मैसेज की यहाँ ऑथर बात करते हैं? Important, importance of things, not to trust someone, human predicament of war. Yes, C वाले ऑप्शन पे आप जाइए। और नेक्स्ट स्टोरी है मदर्स डे। क्लियर? और स्टोरी क्या फ्रेंड्स, जी जे बी प्रीस्टले का ये एक वन एक्ट प्ले है मदर्स डे। बड़ी प्यारी सी कहानी है, अगर आपने पढ़ी हो तो। Who is the writer of the play? ये राइट, राइटर की बात हो गई है तो जे बी प्रीस्टले हो गया, डी वाला ऑप्शन आपका। And what does the play Mother's Day talk about? किस बारे में ये बात करता है? Status of the mother in the family, माँ का स्टेटस जो है ऑब्वियसली इसमें बताया गया है। And how does the author describe Mrs Fitzgerald? Fitzgerald को कैसे ऑथर डिस्क्राइब करता है? Fitzgerald worried, sinister, deep voice, तो worried and sinister and had deep voice, no. अब कहिए इसको sinister and has a deep voice. Clear? तो बी और सी ऑप्शन पे आप जाइए, ए बी पर नहीं, बी और सी पे। Mrs Fitzgerald is of Mrs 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 Pearson. कौन है फिट्जराल्ड? उनकी एक पड़ोसी है। Clear? It is wonderful having a real living next door. तो कौन सी बात है रियल uh, बात कर रही है? अब रियल पे जाइए तो real fortune teller, doctor, writer, तो रियल फॉर्च्यून टेलर वो यहाँ शब्द कहती है इस डायलॉग में। And where did Mrs Fitzgerald learn to tell the future? कहाँ उन्होंने फ्यूचर को बताना सीखा? ईस्ट में उन्होंने सीखा था। And how does Mrs Pearson describe her family members? वो किस तरह से अपने फैमिली मेम्बर्स को डिस्क्राइब करती है? Thoughtless and selfish, yes, okay, ये वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। In what endeavour did Mrs Fitzgerald help Mrs Pearson? किस तरह से वो हेल्प करती है?
To see future, to make her family treat her well. Obviously उनकी फैमिली जो है बढ़िया से ट्रीट नहीं करती, बच्चे बढ़िया ट्रीट नहीं करते, उसको नौकरानी की तरह माँ को समझते हैं। तो फिट्जराल्ड हेल्प करती है मिसेस पियर्सन की उस चीज़ों से, उन चीज़ों से बाहर आने के लिए। How would you describe Mrs Pearson? Pearson कैसी है? तो डोमिनेटिंग, कंसिडरेट, कंप्लाइंट। तो डोमिनेटिंग तो हो ही नहीं सकती ऐसी महिला, तो बी वाले, डी वाले ऑप्शन पे आप जाइए। How does Mrs Fitzgerald plan to help Mrs Pearson? किस तरह से मिसेस फिट्जराल्ड जो है वो मिसेस पियर्सन की हेल्प करने का प्लान करती है? By swapping personalities with Mrs. Pearson, by listening to Mrs. Pearson rants and by talking to Mrs. Pearson's family. तो by swapping personalities with Mrs. Pearson, obviously. Uh, Mrs. Pearson was about uh, Mrs. Fitzgerald's plan. Pearson uh, क्या करती है? Excited और hesitant and sure and envious. तो she was hesitant, hesitant about Mrs. Fitzgerald's plan. What is the first thing that Doris does as soon as she enters the house? कौन सा काम था सबसे पहली वस्तु जो डोरिस करती है जब वो घर पे घुसती है? तो क्या कहती है? अपनी माँ से कहती है कि मेरा जो ये येलो सिल्क कपड़ा है इस पर आप प्रेस कर दो। तो सी डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हुआ। What make Doris astounded as soon as she enters the house? <coughs> The sight of her mother's smoking, because the tea was not ready, her mother was not there. Obviously माँ स्मोक कर रही थी, माँ ने कहा मेरे पास टाइम नहीं है, अपने आप ही इसको प्रेस कर लो। Where does Doris headed for the night? Doris कहाँ रात के लिए कहाँ जाना चाह रही थी? वो एक्चुअल में कहाँ जा रही थी? चार्ली स्पेंसर के साथ वो जा रही थी। बी वाले ऑप्शन पे आप जाइए। Buckteeth and half witted, who has been described here? Buckteeth and half witted Charlie Spencer को यहाँ कहा है half witted. What are the changes that Mrs Pearson refer to Cyril? क्या चेंजेस जो है मिसेस पियर्सन साइरिल के प्रति लाती हैं? Change in the way she is treated by the family, obviously ये वाले ऑप्शन पे आप जाइए। And why was Doris red eyed? Doris क्यों गुस्से में भर जाता है? Because of an infection, fight, crying, getting ready to head out. Obviously because of crying. Or well, she has suddenly all different. Who said this and to and for whom?
कौन कहता है well she is suddenly all different, वो बिल्कुल बदल गई है। डॉरिस कहती है अपनी फॉर हर मदर, अपनी माँ के लिए। How does the author describe George Pearson को ऑथर कैसे डिस्क्राइब करती है? Pompous, solemn, fifty is yes, तो डी वाला ऑप्शन आपका ठीक हो गया। And what was George reaction when he saw his wife drinking stout during day time? George की क्या रिएक्शन थी जब वो वाइफ को पीते हुए दिन के समय देखता है? He did not like it, obviously उसको पसंद ये बात नहीं थी। Mrs Pearson tells George that he is being at the club. तो he is tells George that he is being respected, loved person and called names, both B and C. Obviously friends देखिए आप आइए डी ऑप्शन पे, both B and C, laughed upon and called names. And according to Mrs Pearson, why where Cyril had been wasting his time and money, कि कहाँ वो पैसा जो है वेस्ट कर रहा था और टाइम वेस्ट कर रहा था। Races, ice shows, both A and B and clubbing. तो वो जो पैसा अपना वेस्ट कर रहा था कहाँ, both A and B, races and ice shows में पैसा वो वेस्ट कर रहा था। It's that silly old bag from next door, Mrs Fitzgerald who said this. कौन इस बात को कहता है? तो ये बात कहता है फ्रेंड्स साइरल। और what does George mean when he says we are at six and seven here? George का क्या मतलब है इस बात को कहने का? क्योंकि वो in the state of confusion and disorder में था, इसलिए वो ये बात जो है, ये फ्रेज जो है वो कहता है। When do Mrs Pearson and Mrs Fitzgerald go back, get back to their original selves? कहाँ, कब? When do Mrs Pearson and Fitzgerald get back to their original selves? कब आती हैं अपनी ओरिजिनल सेल्व्स में वापस? जब सिचुएशन उनकी आ, बिल्कुल उनके हाथ में आ जाती है तब वो वापस आ जाती हैं। तो यानी सी वाले ऑप्शन पे आप जाइए। Mrs Pearson family had been towards Mrs Pearson. Pearson family को जो क्या था, had been respectful, polite, biased and unappreciate. तो अनअप्रिसिएटिव रही है अपनी फैमिली में ही। Mrs Fitzgerald asked Mrs Pearson to be with her family. क्या होने के लिए कहती है फिट्जराल्ड मिसेस पियर्सन को? तो कहती हैं कि तुम फॉर्म हो जाओ, दृढ़ हो जाओ, बच्चों के कहने में मत आओ।
What does Mrs Pearson suggest them to do for that night? क्या वो करती हैं, क्या सजेस्ट करती हैं? तो family game of rummy, getting the supper ready, both, तो दोनों ऑप्शन आप टिक कीजिए, दोनों ठीक हैं। The attitude of Mrs Pearson family changes towards her, yes और no? Yes obviously. And what message does the author, author क्या मैसेज यहाँ देता है मदर्स बर्थ में, मदर्स डे में? ऑब्वियसली ऑथर का मतलब है appreciate wives mothers for their work. Yes, appreciate करें अपनी माँ को या वाइफ्स को अपने काम में। यस, ऑथर बर्थ, बढ़ जाते हैं नेक्स्ट बर्थ पे। चलिए फ्रेंड्स, ऑथर कौन है बर्थ के? बर्थ के ऑथर हैं J Cronin. Clear, A J Cronin. And Andrew did his medical practice under the assistance of, Andrew ने किसके असिस्टेंस में प्रैक्टिस की? तो डॉक्टर पेज था, आपको ध्यान हो। And who was waiting for Andrew at midnight, कौन वेट करता है एंड्रयू का मिडनाइट में? जो मॉर्गन जो है वो वेट करता है, करती है। And what did Joe Morgan, where did Joe Morgan live? अगर आ, बात करें रहने की तो it was number 12 Vienna Terrace. Okay, वो how does the author describe the bedroom of Joe's house? Joe's के घर के बेडरूम को ऑथर कैसे डिस्क्राइब करता है? तो poorly finished, furnished. Clear. And how has the author describe Mrs Morgan's mother? Mrs Morgan की माँ को ऑथर ने कैसे डिस्क्राइब किया? Wise, grey-haired, in her 70s. Yes, all of the above. Okay. When Andrew approached, Susan was accompanied by her mother and a midwife. Okay, C वाले ऑप्शन पे आप जाइए। Don't fret, mother, I'll not run away. Why did Andrew say this? Andrew इस बात को क्यों कहता है? To reassure Mrs. Morgan's mother and to fulfill his, तो ए वाले ऑप्शन पे आप जाइए। Andrew decided to at Joe's house. Andrew क्या डिसाइड करता है जोज के हाउस में ठहरने के लिए, to stay. While waiting at Joe's house, what did Andrew think about? Andrew किस बारे में सोचता है? Obviously Morgan's condition, failed marriage and Christine, तो बोथ बी एंड सी पे आप जाइए। How was newborn child? Newborn child कैसा था? It was lifeless. What dilemma did Doctor Andrew confront? Doctor Andrew confront किस, एंड्रयू किस डिलेमा को फेस करते हैं?
Whether to attend the child और द मदर, किसको बचाया जाए, बच्चे को या माँ को। In the dilemma he faced, what did Andrew do? इस डिलेमा में एंड्रयू क्या करते हैं? Check upon Susan first, yes obviously ये वाला ऑप्शन हुआ आपका। Where had the midwife place the still born child? उस मिडवाइफ ने स्टिल बॉर्न चाइल्ड को कहाँ रखा था? तो it under his under the bed, bed के नीचे उसने रखा। What did Andrew conclude from the witnessed of the child? Andrew ने क्या विटनेस किया? Obviously he suffered from lack of oxygen, उसने महसूस की ऑक्सीजन की कमी। What did Andrew remember about Samaritan? Smart Samaritan के बारे में uh, क्या रिमेंबर करता है, क्या याद आता है एंड्रयू को? Treatment he witnessed. Okay, and what all things did Andrew use in the treatment? कौन सी वो चीज़ें थी जो एंड्रयू ने ट्रीटमेंट में यूज़ की? तो hot and cold water, basin, blanket, तो सारी चीज़ें वहाँ यूज़ की। How did Andrew try to save the still born? Still born को कैसे उसने बचाना चाहा, कैसे सेव uh, करना चाहा? Using a special method of respiration. Okay, एक स्पेशल मेथड के द्वारा। After trying for 15 minutes Andrew felt hopeless. Okay, and next है what did Andrew remember in the middle of ongoing treatment? क्या उसको याद आ जाता है? Morgan family's longing for a child, वो याद आ जाती है उसको। And why did the child become slippery in Andrew's hand? क्यों वो स्लिपरी हो जाता है एंड्रयू के हैंड्स में? Because of constant juggling between waters. Okay, how long did it take for Andrew's effort to yield result? कितना टाइम उसको लगता है? लगभग लगता है उसको आधा घंटा। And what did the author refer to as a miracle? Author कैसे एज ए मिरेकल उसको रेफर करता है? क्योंकि let life getting into the still born. Okay, ये वाले ऑप्शन पे आप जाइए। But her hands were together, her lips moved without sound. Who is her? इसकी बात हो रही है मिसेस मॉर्गन की मदर की। Why did Andrew got oblivious to all the work he had done in Blenheim? Yes, because he got all hopeless and because he did something extraordinary that night. Okay, B वाले ऑप्शन पे आप जाइए। And during the whole incident Joe did not enter the house.
Why? जो घर नहीं घुसा, क्यों नहीं घुसा? क्योंकि वो एंक्सस था। Okay, and after how many years were Joe and Susan blessed with a child? Susan और जो को कितने समय के बाद एक बच्चा हुआ था? लगभग ट्वेंटी ईयर्स आफ्टर ट्वेंटी, बीस साल के बाद ये बच्चा उन्हें हुआ। Why is the lesson named Birth? Lesson का नाम जो है यहाँ बर्थ क्यों रखा गया है? अ, क्योंकि बर्थ चाइल्ड बर्थ के बारे में था। It is because it is about birth of a child. Okay, C वाले ऑप्शन पे आप जाइए। Birth of Susan's child was a turning point in Andrew's life. Do you agree? उसकी लाइफ में एक, अ, था, एब्सोल्युटली। ए पे जाइए। And what can you say about Doctor Andrew after reading Birth? क्या कह सकते हैं कि he fulfilled his obligations well as a doctor. Okay, इस पे बी ऑप्शन पे जाइए। एंड जो लास्ट लेसन है आपके इलेवेंथ का वो है टेल ऑफ अ मैलन सिटी। फटाफट इसको पढ़ लेते हैं, इसके MCQs को। विक्रम सेठ का एक प्यारा सा ये लेसन है, the tale of the Mallan city. How does the writer describe the king? Writer king को कैसे डिस्क्राइब करता है? Just and placid. Okay, and what did the king order to be constructed? King क्या बनाने के लिए ऑर्डर देता है? एक आर्च बनाने का वो ऑर्डर देता है। What was the purpose of the construction? उस कंस्ट्रक्शन का पर्पज क्या था? To improve viewers morally. C option पे आप जाइए। What happened when the king rode down the thoroughfare? क्या हुआ था? The king's crown fell. King का जो क्राउन था वो गिर गया था। वो why did the king's crown fall? क्यों गिर गया था? Because the arch was built too low. क्योंकि जो आर्च थी वो बहुत छोटी वहाँ बनी हुई थी। This is a disgrace. Disgrace क्या थी? डिसग्रेस थी क्राउन का बीइंग स्ट्रॉकन, क्राउन बीइंग स्ट्रॉक्ड, ये डिसग्रेस वहाँ थी। And what order did the king give after the incident? क्या ऑर्डर उसने दिया? Uh, उसने ऑर्डर दिया, ही order to hang the chief of the builders, builders को हैंग कर दिया जाए। Who did the chief of the builders blame? उन पर क्या ब्लेम लगाया गया? उसने लगा दिया कि वर्कमैन ने बढ़िया काम नहीं किया। और रीज़न वर्कमैन की रीज़न ने, जो वर्कमैन था उसने क्या रीज़न दिया? उसने कहा कि जो ईंटें थी वो बढ़िया साइज की नहीं थी। और architect who made the amendments, किसने, according to architects who made amendments जो थे वो किसने किए? राजा ने अमेंडमेंट्स जो हैं वो किए। ओके, ए पे जाइए। Listening about his own hanging, who did the king call for? The wisest man in the country. Okay, इस पे जाइए आप। Who according to the council was the culprit that was brought before the king? कौन था काउंसिल के अकॉर्डिंग कल्प्रिट था? वो था the arch.
What was it shameful to hang the arch? Arch को हैंग करना क्यों शेमफुल था? Because it has toughest touched the king's head. After all the consideration and discussion, the crown was getting, uh, crown was getting restless. Crowd was getting restless. What was the public demand that the king sought to fulfill? कौन सी डिमांड थी? They wanted a hanging, उन्हें एक हैंगिंग चाहिए थी। And, uh, how was the public demand fulfilled? कैसे पब्लिक डिमांड पूरी की गई? The by measuring height, height को नाप के one by one. Finally who was tall enough to reach the noose? अंत में कौन था पहुंचने के लायक वहाँ, और वो निकला राजा। Who, who was to choose the next king? किसको नेक्स्ट किंग जो है अब बनाया जाए। The next to pass the city gate, जो सिटी गेट से निकले उसको। Yes, obviously who pass the city gate, city gate से कौन गुजरा? सिटी गेट से एक इडियट गुजरता है। बी वाले ऑप्शन पे आप जाइए। Who was chosen as the next king? अब एक मेलन को जो है एक नेक्स्ट किंग चूज किया गया। Why did the idiot reply the way he did? Because he liked melons, क्योंकि उसको मेलन्स पसंद थे। Okay, what sort of perception does the public hold for the chosen king after so many years? Uh, they don't like him, they are enraged, they like, uh, him very much, they have no problem. Okay, they have no problem whatsoever. What, what is the most important to the public of the state? क्या most important था? Their peace and liberty. Okay, what sort of principles seem to thrive in the state? Laissez faire. B वाले ऑप्शन पे आप जाइए। After reading the tale of the Melon City, what opinion, आपको क्या ओपिनियन, अ, किंग के बारे में बन जाती है? एक फूलिश किंग, ऑब्वियसली एक foolish king. Do you think that the king took his notion of justice too far? Yes, he lost his life in the process. C वाला ऑप्शन आपका जाइए। और अब आगे बढ़ें। What impression do you form of the crowd of the state? अब क्या इंप्रेशन क्राउड के बारे में आप म-, ला-, मनाते हैं, बनाते हैं? They were of no good, they were supportive of their king, they were indifferent from who was throned. Both A and C. Okay, तो डी वाले ऑप्शन पे आप जाइए। The minister were foolish to ask an idiot about their next king. Do you agree? Yes, obviously. And, uh, what is the genre of the tale of the Melon City का क्या जानर है? Thriller, ironical, humorous and both B and C.
तो देखिए ह्यूमरस है एंड आयरनिकल है, तो बोथ बी एंड सी यानी डी ऑप्शन आपका ठीक हुआ। और यहाँ हो जाते हैं आपके इलेवेंथ जो है आपकी कंप्लीट हो जाती है NCERT यानी Hornbill and Snapshots. और ये जो लेक्चर है ये आपके क्विक रिवीजन में बड़ा हेल्पफुल प्रूव हुआ होगा आई होप। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें और Million Minds English app को इंस्टॉल करें प्ले स्टोर से। And now thanks for watching this video.